हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ARMY PUBLIC SCHOOL के CURRENT AFFAIRS की सीरीज़ को हम लोग जारी रखेंगे और वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। PM Modi to attend a programme on save soil movement at Vigyan Bhawan on. आपको बस ये बताना है कि पीएम मोदी मिट्टी बचाओ आंदोलन यानी कि सेव सॉइल मूवमेंट का विज्ञान भवन में किस तारीख को जो है इस कार्यक्रम को शिरकत करेंगे, 5 को, 6 जून को, 7 जून को या 8 जून को। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा PM Modi to attend programme on save soil. और ये प्रोग्राम कब किया जाएगा, यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये देख लीजिए वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, और आपको पता ही है वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब होता है, 5 जून को। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर जो कि आपके सामने ये रहा। Next question, which union minister chair sub zonal meeting in Raipur to highlight achievement of NDA government. NDA government ने क्या-क्या हासिल किया है ना, तो इसकी मीटिंग एक करने वाले हैं रायपुर में, तो इसे कौन चेयर करेगा, कौन हेड जो होगा इसका, पीयूष गोयल, जितेंद्र सिंह, अनुराग सिंह ठाकुर या फिर स्मृति ईरानी। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा, देखिए स्मृति ईरानी चेयर करने वाली है इस मीटिंग को, और वो बताएगी लोगों तक पहुंचाने की बात की जा रही है कि ये जो एनडीए गवर्नमेंट है, बीजेपी की गवर्नमेंट है, इसने क्या-क्या काम किया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर जो कि आपके सामने ये रहा। Which of the following to launch global initiative life movement. Life movement कौन शुरू करने वाला है, तो यहाँ से याद रखिएगा Narendra Modi is the right answer. अब मैं आपको थोड़ी सी और डिटेल्स में बात बता दूँ। <clears throat> PM Modi launch a global initiative life में, देखिए एक्चुअली है ना कि हम लोग इन्वायरमेंट को ख़राब कर रहे हैं। ये लाइफ मूवमेंट का कहने का मतलब ये है कि हम लोग इन्वायरमेंट के साथ ना इको एक्चुअली उनके साथ फ्रेंडली रहेंगे और बिना मतलब के पेड़ नहीं काटे जाएँगे। साउंड पॉल्यूशन हो, एक्चुअली से आप नॉइज़ पॉल्यूशन भी कर सकते हो, सैंड पॉल्यूशन हो, और अलग-अलग जो पॉल्यूशन है उसको कम करने की कोशिश करेंगे अपने लाइफ स्टाइल को ठीक करके। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो कि आपके सामने ये रहा। Which country PM may join NATO summit to discuss Ukraine crisis. Ukraine crisis को ज्वाइन, देखिए यूक्रेन क्राइसिस के लिए जो है नाटो के समिट होने वाला कौन होने वाला है, आपको ये बताना है। किस देश के प्रधानमंत्री नाटो शिखर सम्मेलन में शामिल हो सकते हैं, कनाडा, भारत, ऑस्ट्रेलिया या जापान। तो मैं आपको बता दूं, देखिए यहाँ से आप देख पाओगे जापान, एक्चुअली नाटो का सदस्य भारत है नहीं, तो जापान इसका सदस्य है, जहाँ पे जो ये किशिदा जो कि यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं जापान के, वो जो है नाटो समिट को ज्वाइन करेंगे। और एक्चुअली देखिए जापान ना, अगर आप मेरी पहले वाले वीडियोस भी देख रहे हो तो जापान ने ना बहुत सारे लोन भी जो है यूक्रेन को बहुत ही चीप रेट पे दिया है ताकि यहाँ की इकोनॉमी बर्बाद ना हो जाए। तो याद रखिएगा जापान ने लोन दिया है, ऑस्ट्रेलिया ने पैसे दिए हैं और जितने भी यूरोपियन कंट्री है सब जो है यूक्रेन को हेल्प कर रहे हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which country seeks long range weapon from US? US से लॉन्ग रेंज के वेपन कौन चाहता है? जापान चाहता है, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया या यूक्रेन? तो बिल्कुल अभी देखिए किस देश में लड़ाई हो रही है, यूक्रेन में। तो यूक्रेन ने कहा कि मुझे लॉन्ग रेंज के वेपन चाहिए ताकि हम लोग रसिया का मुकाबला कर पाए। और ये किसने कहा? व्लादिमीर जेलेंस्की, जो कि यहाँ के प्रेसिडेंट हैं, याद रखिएगा इस बात को। और कीव जो है इसकी राजधानी है, याद रखिएगा, यहाँ से आप देख सकते हो कीव, यूक्रेन की जो कैपिटल है वो है कीव। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप ARMY PUBLIC SCHOOL की तैयारी कर रहे हो तो देखिए मैंने थ्री टाइम्स इसे क्रैक करा है। अगर आप मेरे हैंड रिटन नोट्स लेना चाहते हो तो फाइव नाइन नाइन में ये नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। क्या करना होगा आपको, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो तो मुझे फॉलो कर लीजिए at the rate I Mithun Singh पे। इसमें previous year question paper included है। अगर किसी को सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए तो वो हंड्रेड रुपीज़ में ले सकते हैं, सेम ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी पे, यहाँ से आप देख सकते हो। तो फिलहाल बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which country host first meeting to industrial partnership with UAE and Jordan in July? जुलाई में कौन जो है फर्स्ट मीटिंग अटेंड करने वाला है आपको बताना है। कतर, ओमान, मिस्र या स्पेन। तो देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका और जॉर्डन के साथ मिलकर कौन आगे बढ़ेगा? इजिप्ट। याद रखिएगा ये कौन है? इजिप्ट है, यानी कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वीट, ये है इजिप्ट। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी, हिंदी में से मिस्र कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। फर्स्ट हज फ्लाइट, जो पहली हज फ्लाइट है, to leave with four one nine pilgrims, ये कहाँ से उड़ने वाली है? बांग्लादेश से, भारत से, पाकिस्तान से या श्रीलंका से? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, ये सारे बांग्लादेश से चार सौ उन्नीस जो है तीर्थयात्री जाने वाले हैं। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेन पेपर पे इसे नोट कर लीजिएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Which country PM confirms Indonesia visit? Indonesia जाने वाले हैं, किस पीएम ने कंफर्म किया है? कनाडा के, भूटान के, भारत के या ऑस्ट्रेलिया के? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलियन पीएम, जो कि उन्होंने कहा कि वो जो है इंडोनेशिया जाने वाले हैं। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। South Korea and which country stage rare drills with air carrier? Air air carrier के साथ जो है ये ड्रिल करने वाले हैं साउथ कोरिया और कौन सी कंट्री? जापान, इंडोनेशिया, अमेरिका या चाइना? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा साउथ कोरिया और यूएस जो है मिलकर रियल ड्रिल करेंगे, ताकि जो है अगर साउथ कोरिया पे नॉर्थ कोरिया अगर कल को अटैक कर दे तो ये बच पाए। और finally the quick points of the day की बारी है, इसे स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, आपके काम में आएगा ये। पहला question, recently which country sends high ranking official to Afghanistan? आपको बताना है कि देखिए देखिए एक्चुअली क्या है ना कि अफगानिस्तान में तालिबान का शासन आ चुका है और तालिबान के कारण ना सारे बड़े-बड़े कंट्रीज ने वहाँ पे अपने जो एम्बेसीज है एम्बेसी को बंद करना शुरू कर दिया था। भारत ने भी किया था और फाइनली अब जाकर कुछ दिनों के बाद हाई रैंकिंग ऑफिसर हम इंडिया वाले जो है फिर से वहाँ पे भेज रहे हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Recently which country launched a new graduate Graduate scheme that exclude Indian universities. तो देखिए यूके ने ना सारे लोगों को स्कॉलरशिप वगैरह देने की जो है फरमान जारी कर दिया, लेकिन इंडिया को छोड़ करके। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Recently scientist discover 4500 year old world's largest planet in which country. तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कहाँ पे, ऑस्ट्रेलिया में ये मिला था। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वंटी का बटन नहीं दबाया तो दबा लीजिए और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करें। Thank you so much for watching this video, have a good day.